आज मैं आपको बताने जा रहा हूं कि WhatsApp में है जब हमें कोई message किसी का मिलता है और जब हम उसे read करते हैं जैसे के यह message मैंने किसी को भेजा हुआ है तो वो उसके सामने वाला double tick जो है ब्ली हो चुका है इसका मतलब मेरा भेजावा message उसने read कर लिया है उसी तरह जब आपको कोई message आता है तो आप read करते हैं तो सामने वाले की screen पर यह double tick blue हो जाता है अगर आप चाहते हैं कि यह double tick आपने पड़ा हुआ message उसके सामने वाली की screen में blue ना हो तो आप इसके लिए settings कर सकते हैं कि आप अपने WhatsApp के settings में जाएंगे settings में जाने के बाद आपको अपने account में जाना होगा account में आपको privacy में जाना है privacy में जाके यह देखी यहाँ पर read receipt बोलकर एक option है इसके सामने वाली tick को हमें हटा देना है इसके हटा देते ही आपके आपने पड़े हुए message जो है यह आपको सामने वाले की screen में blue नहीं होगे तो अब जब जब भी आप किसी का message पड़ोगे तो सामने वाले को आपका पड़ा हुआ message blue होता हुआ इस तरह उसे blue होता हुआ नहीं दिखाए देगा Thank you guys अगर आपको मेरा video पसंद आया होगा तो share किजे like किजे subscribe किजे